Hello students, today we start class 10th math chapter 2 polynomials introduction. तो what is polynomial? Polynomial जो है वो टू वर्ड से बना है, पॉली प्लस नॉमियल्स। पॉली मतलब होता है बेटा मैनी और नॉमियल मतलब होता है टर्म्स, ठीक है। पॉलिनोमियल की डेफिनेशन क्या है? A polynomial is an expression consisting of variables and coefficients involves addition, subtraction, multiplication and exponentiation of variables. जो पॉलिनोमियल है बेटा वो एक एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन है। वहाँ पे आपके पास वेरिएबल्स और कोफिशिएंट होंगे और उनके अंदर जो है वो आपके पास साइन लगे होंगे, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, ठीक है। और वेरिएबल्स होंगे उसमें आपके पास एक्सपोनेंशिएशन हो सकती है, मतलब वेरिएबल्स की पावर हो सकती है वहाँ पे, ठीक है। तो देखिए हमारे पास एक एक्सप्रेशन है a x square plus b x plus c is equal to zero, ठीक है। ये आपके पास एक एक्सप्रेशन है। तो यहाँ पे ए सॉरी ए एंड बी और ये सी आर ये कॉफिशिएंट है आपके पास। क्या है ये आपके पास? कॉफिशिएंट्स, ठीक है। कॉफिशिएंट जो होते हैं बेटा वो नंबर्स में होते हैं, ठीक है, नंबर्स में होते हैं आपके पास। और यहाँ पे एक्स स्क्वायर है और एक्स है, ये आपके पास क्या है? वेरिएबल्स। क्या है ये आपके पास? वेरिएबल्स। वेरिएबल्स आपके पास एक्स भी हो सकता है बेटा इक्वेशन में, वाई भी हो सकता है, व्हाटएवर, ठीक है। और ये इंग्लिश में होते हैं आपके पास, कौन से होते हैं? इंग्लिश अल्फ़ाबेट होते हैं आपके पास ये। नेक्स्ट आपके पास है, जब भी बेटा ये वेरिएबल है, अगर आप वेरिएबल यहाँ पे हमारे पास ये इक्वेशन दी है, एक्स रख, एक्स की वैल्यू आप वन रखेंगे तो हमारा इस इक्वेशन का जो रिज़ल्ट है वो कुछ और आएगा। अगर आप इसकी वैल्यू एक्स की वैल्यू टू रखेंगे तो रिज़ल्ट कुछ आएगा। मतलब ये जो है अकॉर्डिंग टू वैल्यू ये इसकी जो वैल्यू डालेंगे अकॉर्डिंग टू दैट वैल्यू ये वेरी करेगा, मतलब जो भी आपका रिज़ल्ट आएगा वो वेरी करेगा, मतलब एक दूसरे से डिफरेंट आएगा, चेंज आएगा उसमें, ठीक है बेटा। अब नेक्स्ट हमारे पास है, एक आप एग्जांपल ले रहे हैं, जैसे हमारे पास है x square minus four x plus seven, ठीक है। ये हमारे पास एक इक्वेशन है, ठीक है, अलजेब्रिक एक्सप्रेशन है। तो यहाँ पे हमारे पास जो ए है, यहाँ पे एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट वो वन है, ठीक है। बी जो है हमारे पास एक्स का कॉफिशिएंट वो माइनस फोर है, एंड सी जो है हमारे पास कांस्टेंट टर्म वो सेवन है यहाँ पे। ओके बेटा, क्लियर है। अब हमारे पास जो टर्म्स हैं जैसे मोनोमियल, मोनोमियल क्या है बेटा? मोनोमियल में आपके पास सिंगल टर्म आएगी, ओके बेटा। और नेक्स्ट हमारे पास है बाइनोमियल।
ये है आपके पास बाइनोमियल। इसमें हमारे पास जैसे टू एक्स प्लस थ्री, ये बाइनोमियल, यहाँ पे टू टर्म्स होगी, एक ये और एक ये, ठीक है। अब नेक्स्ट है हमारे पास ट्राइनोमियल। ट्राइनोमियल, ठीक है, ट्राइनोमियल में आपके पास आ गया two x square plus three x plus one, ये हमारे पास एक ट्राइनोमियल टर्म होगी। ओके, मतलब जो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन है इसको आप बोलेंगे ट्राइनोमियल। ओके, अब मोर देन थ्री टर्म्स होगी, अगर मोर देन थ्री टर्म्स, ठीक है, उसको आप क्या बोलेंगे? पॉलिनोमियल। क्या बोलेंगे बेटा? Polynomials, ठीक है बेटा, उसको आप बोलेंगे पॉलिनोमियल। ओके, क्लियर है। नेक्स्ट हमारे पास है डिग्री। डिग्री क्या है बेटा? अब वर्ड आया आपके पास डिग्री। डिग्री है जो हाईएस्ट पावर ऑफ वेरिएबल होगी, ठीक है। आप लिखेंगे क्या है? Highest power of variable in polynomial. Okay बेटा, जो आपके पास पॉलिनोमियल दिए गए हैं उसमें जो भी हाईएस्ट पावर होगी किसकी? वेरिएबल की, तो वो डिग्री कहलाएगी। जैसे बेटा आपके पास है थ्री एक्स की power four plus five x की power three plus x square plus x plus one, ये आपके पास एक पॉलिनोमियल दिया गया है। ओके बेटा, यहाँ पे जो हाईएस्ट पावर है ये आपके पास फोर है, तो मतलब जो डिग्री होगी आपके पास आ, वो वेरिएबल की वो कौन सी होगी? फोर होगी आपके पास। ओके बेटा, अब हमारे पास जो पॉलिनोमियल है वो कौन सी फॉर्म में आएंगे? लीनियर फॉर्म में। लीनियर फॉर्म में जैसे हमारे पास आ गया फाइव एक्स प्लस सिक्स, ठीक है, लीनियर हो गया पॉलिनोमियल। नेक्स्ट हमारे पास है क्वाड्रेटिक। क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल में हमारे पास आ जाएगा three x square plus two x plus one, ये आ गया हमारे पास क्वाड्रेटिक फॉर्म ऑफ पॉलिनोमियल। अब नेक्स्ट हमारे पास है एक क्यूबिक पॉलिनोमियल। क्यूबिक में क्या आ जाएगा? जो हाईएस्ट पावर है वो आपकी क्यूब में हो जाएगी, मतलब थ्री, थ्री को आप क्या बोलते हैं? क्यूब ही बोलेंगे उसको, ठीक है बेटा। Plus two x minus four, ये हमारे पास एक क्यूबिक पॉलिनोमियल है क्योंकि इसकी हाईएस्ट पावर जो वेरिएबल की है वो क्या है? थ्री है। क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल में आपके पास हाईएस्ट पावर जो होगी वो टू होगी, और लीनियर पॉलिनोमियल में आपकी जो डिग्री होगी किसकी, वेरिएबल की, वो वन होगी, ठीक है। नहीं है कुछ भी तो मतलब क्या है, वो वन है उसके पास, ठीक है बेटा। अभी नेक्स्ट हमारे पास ये ये पॉइंट है कि जो पावर ऑफ वेरिएबल है in polynomial is always whole number, ठीक है। आप इसको नोट कर लीजिए बेटा, power of variable in polynomial is always a whole number, ठीक है। वो किसकी फॉर्म में होना चाहिए, होल नंबर की फॉर्म में होना चाहिए। ओके बेटा, अभी हमारे पास जैसे one upon x minus one है, तो ये इसको हम लिख सकते हैं एक्स माइनस वन और माइनस वन, क्योंकि हमने क्या किया, डिनोमिनेटर में फॉर्म थी तो हमने ऊपर लेके इसको माइनस वन किया, ठीक है। तो ये जो माइनस वन है ये क्या हुआ बेटा, ये होल नंबर नहीं है, तो ये हमारे पास क्या है, it is not a polynomial. ये हमारे पास क्या हो जाएगा, ये पॉलिनोमियल नहीं है। ओके बेटा, क्लियर है। अब नेक्स्ट एक और एग्जांपल लेते हैं। जैसे हमारे पास है one upon x square plus two x plus three, तो ये भी हमारे पास क्या है, डिनोमिनेटर की फॉर्म में है हमारे पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन, तो ये भी हमारे पास पॉलिनोमियल नहीं है। एक और एग्जांपल है square root x plus two, तो ये भी हमारे पास क्या है, पॉलिनोमियल नहीं है, क्योंकि हमारे पास जो एक्स है वो किसकी फॉर्म में है, स्क्वायर रूट की फॉर्म में है। अगर हम इसको ओपन करें तो x one by two plus two हो जाएगा, ठीक है। तो ये होल नंबर नहीं है बेटा, क्लियर है बेटा। ये होल नंबर जो होते हैं, जैसे आ, कौन से होते हैं होल नंबर आपके पास, ज़ीरो से स्टार्ट होते हैं, ज़ीरो वन टू है ना, तो ये हमारे पास फ्रैक्शन फॉर्म में आ गया, तो ये भी हमारे पास क्या होगा, पॉलिनोमियल नहीं होगा। अगर आप वन को टू से डिवाइड करेंगे तो ज़ीरो पॉइंट फाइव आएगा आपके पास, पॉइंट में नंबर आ रहा है। ओके बेटा, नेक्स्ट है हमारे पास ज़ीरोज़ ऑफ पॉलिनोमियल, ठीक है। ज़ीरोज़ ऑफ पॉलिनोमियल क्या है बेटा, Polynomials, ठीक है। ज़ीरोज़ ऑफ पॉलिनोमियल है, these are real value of variable for which the value of polynomial become zero, ठीक है। ये हमारे पास एक रियल वैल्यू होती है किसकी, वेरिएबल की। अगर उसको हम पुट करेंगे तो हमारे पास जो भी पॉलिनोमियल है वो क्या बन जाएगा, वो ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है बेटा। देखिए हमारे पास एक ये लीनियर क्या है, लीनियर इक्वेशन है। ओके बेटा, तो लीनियर इक्वेशन में हम जो ज़ीरो है वो कैसे निकालेंगे, a x plus b is equal to zero. A और बी हमारे पास कॉफिशिएंट हैं, ठीक है। तो a x is equal to minus b, x is equal to minus b upon a, तो this is the zero of linear. तो ये आपके पास क्या हो जाएगा, ज़ीरो ऑफ लीनियर, ठीक है, इस लीनियर इक्वेशन का ये ज़ीरो हो गया। ओके बेटा, अब हम इसके लिए एक एग्जांपल लेते हैं, ठीक है। ये हमने एक एग्जांपल ली two x plus three is equal to zero. Okay बेटा, ये हमने एक एग्जांपल ली। ओके, ये हमारे पास क्या है, लीनियर फॉर्म में है, तो आप two x is equal to minus three, x is equal to minus three by two, तो ये हमारे पास इसका ज़ीरो आ जाएगा। अगर आप टू और यहाँ पे x के प्लेस पे ये पुट करेंगे बेटा, तो हमारे पास ये आंसर क्या देगा, ज़ीरो देगा। टू से टू कैंसिल हो गया, minus three plus three is equal to zero, इसकी वैल्यू ज़ीरो इक्वल टू ज़ीरो, मतलब ये जो पॉलिनोमियल है क्या हो गया, ज़ीरो हो गया, ठीक है। अब नेक्स्ट आप देखिए zero of quadratic, zeros of zero of quadratic. Quadratic आपके पास इक्वेशन है a x square plus b x plus c is equal to zero, ठीक है बेटा। यहाँ पे हमारे पास आएंगे sum of zero, sum of zeros, ठीक है बेटा। तो ये आएगा हमारे पास minus b by a. Okay बेटा, इसी सम ऑफ ज़ीरो को आप जनरल फॉर्म में लिखेंगे alpha plus beta is equal to minus b by a. Okay, next आएगा आपके पास प्रोडक्ट ऑफ ज़ीरोस, तो वो होगा आपके पास सी बाय ए, ठीक है। अब इसको आप लिखेंगे जनरल फॉर्म में अल्फ़ा, अल्फ़ा और बीटा, ठीक है, अल्फ़ा बीटा का मल्टीप्लाई, तो ये आ जाएगा सी बाय ए। अब आप ये देख रहे हैं ए बी सी, ये यही नंबर है आपके पास, ये हमारे पास कॉफिशिएंट होते हैं नंबर में। हम इसकी एक एग्जांपल करते हैं सॉल्व, ठीक है। जैसे हमारे पास एग्जांपल है बेटा, ये लीजिए आप एक एग्जांपल, जैसे है three x square plus five x minus two, ये हमारे पास एक एग्जाम्पल है। Okay, three x square plus five x minus two. Okay बेटा, यहाँ पे ए हमारे पास है एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट एंड बी हमारे पास है एक्स का कॉफिशिएंट एंड सी हमारे पास है ये कांस्टेंट नंबर माइनस टू। ओके बेटा, तो चलिए आप सम ऑफ ज़ीरोस निकाल लें, ठीक है बेटा। तो आप लिख रहे हैं सम ऑफ ज़ीरोस, मतलब अल्फ़ा प्लस बीटा जो हमारे पास आएगा वो क्या आएगा, माइनस बी बाय ए। तो माइनस बी है हमारे पास बेटा, माइनस जो है ये फार्मूला आपका पास, ठीक है, तो ये माइनस आएगा, बी हमारे पास फाइव है, ए हमारे पास है थ्री, तो ये आ गया, ठीक है बेटा। अल्फ़ा बीटा, अब सी हमारे पास माइनस टू है, बट सी जो है ओनली पॉजिटिव है यहाँ पे, ठीक है, माइनस हमारा नंबर वाला है तो वो भी आप लेंगे माइनस टू, ए हमारे पास है थ्री, तो ये हमारे पास आगे सम ऑफ ज़ीरोज़ एंड ये है प्रोडक्ट ऑफ ज़ीरोज़, ठीक है बेटा, प्रोडक्ट ऑफ ज़ीरोज़। ओके, अब नेक्स्ट, नेक्स्ट मेथड है डिवीज़न एल्गोरिदम फॉर Polynomials। ये आया आपके पास डिवीज़न एल्गोरिदम फॉर Polynomials। यहाँ पे हम एक क्वेश्चन ले रहे हैं, जैसे आपको डिवाइड करना है, divide Two x square plus three x plus one by x plus two, ठीक है। आपने इस नंबर को इससे डिवाइड करना है, तो कैसे करेंगे बेटा? सबसे पहले हमने ये लिया two x square plus three x plus one, ये है आपके पास डिवाइज़र एक्स प्लस टू, ठीक है बेटा। कैसे करेंगे बच्चे? यहाँ पे एक्स प्लस टू है तो हम फर्स्ट नंबर देखेंगे, यहाँ पे टू एक्स स्क्वायर है तो टू आएगा, एक तो मल्टीप्लाई होगा और दूसरा एक्स होगा, ठीक है, तभी हमारे पास एक्स जो है टू एक्स स्क्वायर बनेगा। तो एक्स प्लस टू से आपने इसको मल्टीप्लाई किया, टू एक्स तो एक्स, एक्स की पावर कितनी होगी, वन वन टू होगी, प्लस टू टू ज़ा फोर और ये एक्स आ गया, तो आप लिखेंगे two x square plus four x आ गया आपके पास, एक्स है ये, ठीक है बेटा। अब आपको क्या करते हैं, अब डिवाइड में हम इसको माइनस करते हैं तो यहाँ पे प्लस साइन है, plus minus minus, plus minus minus, ठीक है। तो आपने दूसरा साइन जो ये वाला साइन है इसको देखना है, ये प्लस का है, ये माइनस का है, कैंसिल हो गया, ज़ीरो आ गया यहाँ पे। अब यहाँ पे हमारे पास प्लस का साइन है और ये माइनस का है, प्लस को नहीं देखना आपने, माइनस को देखना है। तो हमारे पास माइनस फोर एक्स है और प्लस थ्री एक्स है, तो क्या होगा, plus minus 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 x आ जाएगा। तो यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, माइनस एक्स। ऊपर आपके पास एक नंबर पड़ा है वन, वो उतारेंगे, ठीक है। ये डिवाइड हुआ था हमारा टू एक्स के साथ, टू एक्स लिख लेंगे यहाँ पे, ओके बेटा। नेक्स्ट हमारे पास है एक्स प्लस टू, इससे करना है ये वाला नंबर बनाना है माइनस एक्स, तो क्या करेंगे, माइनस वन, क्योंकि ऑलरेडी एक्स है तो माइनस वन चाहिए हमें, माइनस एक्स आ जाएगा, माइनस टू आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे आपने क्या करना होता है, माइनस, तो हमारे पास साइन जो है माइनस, वो इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस। अब दूसरा साइन जो है आप ये वाला ये देखेंगे, इसको इग्नोर करेंगे, ठीक है। माइनस एक्स प्लस एक्स क्या हो जाएगा, ज़ीरो। अब प्लस वन है, प्लस टू है तो क्या हो जाएगा, प्लस थ्री, ठीक है। ये रिमाइंडर आ गया आपके पास, ओके। तो आगे आपको जैसे क्वेश्चंस में ये आएगा डिविडेंड, डिविडेंड किसके इक्वल होता है आपके पास, डिवाइज़र के, और मल्टीप्लाई किसके साथ, क्वोशंट, प्लस क्या होता है, रिमाइंडर, ठीक है। तो ये भी आपके पास आगे क्वेश्चंस हैं। डिविडेंड बेटा जो आपके पास जिस नंबर को आप डिवाइड करते हो वो डिविडेंड होता है। Two x square plus three x plus one is equal to divisor, जिससे आप डिवाइड करते हो एक्स प्लस टू आ जाएगा, और मल्टीप्लाई आपके पास क्वोशंट ये वाला जो आया टू एक्स माइनस वन और प्लस जो रिमेनिंग नंबर आ गया थ्री वो आ गया, ठीक है। तो आप इसको देखिए मल्टीप्लाई करिए, एक्स के साथ किया टू एक्स स्क्वायर, ठीक है, टू एक्स स्क्वायर हो गया, माइनस एक्स हो गया। अब टू के साथ करेंगे प्लस टू टू ज़ा फोर एक्स माइनस टू आ जाएगा, प्लस थ्री आ जाएगा, ठीक है। अब आ गया two x square minus plus minus plus minus but sign बढ़ेगा, plus three x plus minus minus but sign बढ़ेगा, प्लस वन आ गया। तो आपके पास सेम नंबर आ गया ये, तो ये यही हमें निकालना होता है, ठीक है बेटा। ओके, मतलब हमें बताना होता है कि एक आंसर आपका जो है वो करेक्ट हुआ है कि नहीं हुआ, जो आपने सॉल्व किया है वो करेक्ट किया है कि नहीं किया है। तो हमारा जो सॉल्व हुआ है वो करेक्ट हुआ है, रिमाइंडर जो आया था वो आपने ये करके बता दिया, तो हमारा आंसर इससे पूरा मैच कर रहा है। तो यस, ये जो हमने सॉल्व किया है वो करेक्ट किया। Okay, thank you.